अंग्रेजी में पक्षोधी करने से कोई सीख नहीं जाता है, आप तो 40 मिनट की वीडियो डाल देते हैं, और जो सामने सीखने वाला बंदा होता है, उस बेचारे को क्या करना पड़ता है? आपकी वीडियो देखता है, पूस करता है, बैक आता है, फिर देखता है पुछ करता है फिर अपने PC में वो ट्राई करता है अपने software में फिर वो देख देख के वैसी करता है क्योंकि आपकी बाते तो उसके दिमाग में गुस्ती नहीं है वो वेचार यही करता है आपकी जो 40 मिनट की वीडियो होती है वो 4 गंडे में जाके पूरी कर और आज की इस क्लास में आपको बताऊंगा स्टॉल डिजाइनिंग के बारे में और स्टॉल डिजाइनिंग भी आपको तीन तरीके से बताऊंगा कि कैसे तीन तरीके से हम बना सकते हैं एक बेवकुफों की तरीके से दूसरा थोड़ा ठीक ठाक तरीके से और तीसरा जो हम प्रोफेशनल तरीके से वर्क करेंगे जिसमें हम यूज़ करेंगे ग्रीड का इंगलिस का यूज़ बिल्कुल भी नहीं सिर्फ हम करेंगे ग्रीड का यूज़ 3D Max में तो चलिए करते हैं स्टार्ट तो सबसे पहले अपने को 3D Max ओपन करना है मैं गाइज 2020 वर्जन का यूज़ करता हूं अभी हम जो वर्क करेंगे उसमें क्या है जो 2009 पर पुराने वर्जन पर उनके लिए तो बहुत अच्छा है लेकिन जो नहीं वर्जन पर काम करते हैं उसको ग्रीड पर कैसे काम करना है तो उसके लिए चोटी सी सेटिंग है जो मैं अभी आपको बता दूँगा थोड़े देर में होजा भी स्टार्ट तो जैसा कि आप देख रहे हैं AMD Radeon का मेरा यह सिस्टम है सोलर जीवी रैम दस जीवी ग्राफिक कार्ट के साथ भी यह जो है करीब करीब पहुने दोलाग रुपे का PC है और यह देखिए यह सॉप्ट्वेर दोजार भीस इतना गटिया पूर एक मिनट लेता है पहचत खोलने में खेर खुल चुका ही है तो आइस सॉफ्ट्वेर जो में बता था जो यह ग्रीड कुछ लाइट ग्रेट आई पाती है तो इसलिए जो ग्रीड पे यह जो चोटे चोटे ग्रीड हैं हमें ग्रीड की नॉलेज थोड़े अच्छी होजाती है आप बनाते तो अबनाते तो सबसे पहले क्या उसका फोल्डर ही बनाने न तो तो फोल्डर बनाने के भी कई तरीक्ये होते हैं सब अपना अपना कुछ यूज करते हैं मैं तो ऐसे यूज करता हूँ जैसे अभी मैं 3 x 3 का यह RMC का डिजाइन बनाऊंगा दिजाइन में यूज करते हैं तो वह जो टैक्टर्स या फोस्टर्स या लोगोव वगारे जो भी है वह हम इस पॉस्टर के फॉल्डर में ही डालेंगे और उसके बाद जो है हमाई रड़ जो होता है यह अर्डर जब हम्मारा डिजाइन कंप्लीट हो जागो रेंडर निकाल फोल्डर ले लिया उसके अंदर भी आमें चार ये फोल्डर क्रिएट करने हैं जिसमें Max, Pository, PPT और Render होगा तो Max के फाइल Max में डालेंगे तो सबसे पहले हम 3D Max को ओपन करते हैं और उसके बाद इस फाइल को हम पहले ही सेब कर लेते हैं तो Max के फोल्डर में Max के फाइल जानी चाहिए मैंने वन एक के नाम से सेब कर दिया इसको चलिए अब स्टार्ट करते हैं यह व्यू तो आपको पता ही होगा यह तीन व्यू जो हम एलिमेंट्स के लिए यूज करते हैं तो, फारंट, लेफ्ट और यह प्रोस्पेक्टिव जो होता है यह हम 360 डिग्री पे इसको रॉप्टेट करके कहीं से भी देख सकते हैं और डिजाइन करें इसमें हम सिर्फ दो तीन टूलों का यूज करेंगे जिसमें बॉक्स लाइन और हो सकता है रेक्टैंगल टूल का यूज करें तो सबसे पहले हम बॉक्स टूल से देख लेते हैं तो स् इसको स्लिक्ट किया और यह सिंगल व्यू में सिर्फ हो गया यूत हो गया है और वापस इसी पर मंच चाहिए लगल टूबल्선 के नहीं सबसे पहले याद एले जो तो एकजीविसन में हम लोग तियार करते हैं वो साइज कि जो हमारे क्लाइंट का या जो भी हम डिसाइन बना रहे हैं उसका लेयाउट साइज क्या है तो लेयाउट साइज जैसे हमारा तीन बाई तीन मिटर का है तो अभी हम क्या है तीन बाई तीन मिटर डालेंगे तो यह इस वाले में modify में जाएंगे यहां पर और यहां पर यह parameters में देखी यह length, width, height है तो length जो है 3 by 3 का है तो 10 feet होगा तो 10 feet डाल देंगे 3 by 3 meter का है तो यहां पर 3 M press करेंगे 3 meter यहां पर भी 3 M press करेंगे वह अपने 3 meter लेगा और जो height है वह हम रखेंगे 4 inch ठीक है 100 M के आसपास तो 3 by 3 meter और 4 inch का हमारा जो यह platform है यह त्यार हो चुका है और हमारा जो stall है वह अभी कह 3 side close है और one side open है front में one side open है तो अभी हम एक और अब हम wall बनाएंगे wall का जो size होगा हमारा 8 feet height होगा और left right हमारा जैसे यह तो height हमारा 8 feet होगा तो मैं ले लेता हम 200 mm और width हमारा 3000 length हमारा 100 यह एक wall त्यार हो चुका है अब इसको हम top view में जाके element करेंगे तो जैसे कि देख रहे हो आप बिना grid के use करने में मेरा time बरबाद हो रहा है element करने में यह लेंगे उसके बाद इसी की हम copy कर लेंगे copy करना तो आप लोगों को आता ही होगा shift को प्रेस करके रखना और जिस साइड हमें जिस एंगल पर क्लिक करना उस एंगल को इस लेकर के इसको copy कर लेंगे फिर टोप में आएंगे फिर इसको यहां हम लगाएंगे इस साइड और इसी को copy करके हम लेंगे राइट साइड इसका भी element हम सेट करेंगे लाइन को लाइन से लाएंगे थाकि हमारी जो रेंटर कॉलिटी वह अच्छी है तो यह से बिना लाइट में काम करने में मज़ाभी नहीं आता है और टायम भी बहुत-बरॉवाद होता हुआ तो हम कहै न вход कéma करेंगे की जाल सब syllable राइंगा चईज जो है गृइट की राइमैंसंपर ग्रीट के मैंज की हेल्प से ही बनाए तो grid की setting सबसे पहले मैं आपको grid की setting बता देता हूँ उसके बाद ही grid पे हम करेंगे का इसको रखते हैं side में तो grid setting के लिए grid setting से पहले मैं दोस्तो एक चीज़ और बता देता हूं आपको अपना जो ये view है इसको हम थोड़ा grid को change करते हैं तो उसके लिए हम प्रेस करेंगे Alt-B Alt-B प्रेस करने के बाद जो यह है व्यूपोर्ट कंफिगर खुल जाता आपका और उसमें कहना हम स्लेक्ट करेंगे यूज फाइल यूज फाइल स्लेक्ट करके कुछ नहीं छेड़ना है यह देखें यह एक बड़ा ग्रीट दिख रहा होगा आपको यह एक बड़ा ग्रीट दिख रहा होगा आपको इसका यह देखो यह एक बाई एक मिटर का है बड़ा ग्रीट और इसके अंदर भी यह चोटे-चोटे ग्रीट है पहले हम grid की setting कर लेते हैं grid की setting के लिए अपने को snap grid पे यहां पे angle snap toggle यहां पे right click करेंगे तो आपका snap grid खुल जाएगा इसमें option में angle हम रखेंगे 45 और home grid पे यह रखेंगे 10 के बतले हम कर देंगे 100 तो जो अब हमारा grid में में जो यह झोटे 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 बॉक्स एक यह बड़े वाला तो वो गया होगा अपना 1000 का अब जो इसके अंदर जो छोटे झोटे झोटे यह बॉक्स है यह जो हमारे चोटा बॉक्स है यह अब चार भाइ एक मित्र का इसके अंदर जो था स्थै पर , दो 3 4 5 6 7 8 9 10 गना पीक indeed आंजनतर दिनrecht को चाहिए और दस ऐसे ही होगे तो उत्टीन चाहर पांचे जो चो शोटे मिलकर, मियमें! एक् जूपस्वार्णीं और रिखनें हैं ये, तो समझे दोस्तों जैसे कि हमें एक बाई एक मीटर का डिबबा लेना है या एक मीटर बाई एक मीटर का हमें कुछ लेना है तो snap, as press करेंगे ये snap toggle होता है as press करने से कहना ये हमारा grid, accurate grid पकड़ लेता है snap उनों जाता है ये सीधा grid पकड़ता है जैसे एक बाई एक का हमें लेना है तो हमें पता है थीन बॉक्स दर लेंगे तो एक बाई एक मिटर का हमारा एक बाई एक फिट का हमारा जो ये है त्यार हो जाएगा, अब इसमें देखिए हमें element करने की ज़रूद नहीं है हमारा एक बाय का त्यार हो गया 2x 2 के लिए हम इदर 600x600mm अब हाइट डालना है एक जाएंगे है के जाएंगे मोडिफाई में यह मोडिफाय में मोडिफाय लिस्ट में declaring ई एक्स प्रेस करना है ईकि कि अउसके बाद यह आपका अमाउंट है यह यह परामिटर में भीक है थे अपिलदु आपघेल पिर से समझा देता हो आपको एक बाद यसी हमने हमें रेक्टेंगल लिया हमें 2 x 2 fit का एक box लिया डिबब लिया हमने और इसको अब हमें 3 feet height देना है तो यह एकस प्रेस करके enter मारेंगे extrude एकस्टूड में parameter amount में हमें 3 feet चाहिए तो यहां पर amount डालेंगे हम 900 mm तो 900 mm हम डालेंगे तो यह अब हमारे देखिए accurate size के साथ accurate element पे perfect बन चुका है ठीक है 2 x 2 feet और 3 feet height है इसके तो इसी के साथ हम करेंगे हम बनाएंगे ये ही same चीज़ अभी इसमें क्या है यह हमने बनाया था बिना grid के इसमें element भी element करना पड़ा साइज डालना पड़ा, सब कुछ डालना पड़ा, अब हम बनाएंगे बिना साइज के, बिना एलिमेंट के, देखे, टॉप व्यू में जाएंगे, तीन बाइ तीन मिटर का हमारा स्टॉल है, और एक चीज और आपको बता दू, जो ये डार्क, ये ग्राफ का जो सेंटर लाइन दिख रहा है ये वाला, ये जो सेंटर लाइन आपको दिख रहा है, हम जब भी कोई चीज, जब भी कोई interior हो, exterior हो, या store design हो, या कोई आप product modeling बना रहे हो, कुछ भी आप बना रहे हो, तो याद रखेगा जो हमारा ये, L और XY का जो ये राइट वाला ये वाला इससा ये वाला position है, ये भी center से देखिए, आप ये वाला जो position है, हम इसी position में कोई भी work करते हैं, या आगे से करेंगे, अगर नहीं भी करते हो आप, तो याद रखेगे, आगे से हमें इसी में काम करना है, तो अब हमें क्या है, 3 by 3 meter का एक stall चाहिए था, जो कि 3 side open है, और 3 side close है, और 1 side open है, तो सबसे पहले हम rectangle tool लेंगे, snap on करेंगे, snap on करने के बाद हम ये 3 बड़ा grid ऐसे, ये लेडिया हमने 3 grid और 3 ऐसे, तो हमें पता है, एक बड़े डिबे में हमारा 1000 mm है, मतलब 1 meter का एक बड़ा डिबा है, तो 3 डिबा हम ऐसे लेंगे, तो 3 डिबा हम ऐसे लेंगे, control दवाएंगे, right click करेंगे और line tool लेंगे, उसके बाद snap on करेंगे, snap on करने के बाद देखिये, इसने सीधा उसी line पर पकड़ लिया, यहां पर, हमें ऐसे वोल चाहिए, तो हम line tool से ऐसे draw करेंगे, यहां क्लिक किया, फिर यहां क्लिक किया, यहां क्लिक किया, फिर इस पे अब यह तियार हो चुका है यह दो चीज त्यार हो चुका है अब देखिए इस पर हम करेंगे यह था सबसे पहले तो हम इसको लेड़ेते हैं बैकवोल को बैकवोल अपना 8 फिट का है तो इसको एक्स्टूड मारेंगे और 8 फिट के लिए हमें क्या 3 से मंटिप्लाइ कर देन आट यह 24 मतलब 2400 mm ठीक है 2400 mm हो गया और प्लेटफर्म हमारा क्या है 100 mm का होता है तो इसको भी हम एक्स्टूड करके प्रेस कर देंगे 100 mm ठीक है तो अब क्या है जैसे यह हमारा 100 mm आट फिक टोटलाइट हो गया प्लेटफर्म पर हम जब भी बनाते हैं तो हमारा जो या इसको नीचे ही रहने दे और यहां पर जो 2400 के बदले हम 2800 कर देंगे चार इंच हमारा उपर आदागा तो अब हमारा जो है प्लेटफर्म के उपर से भी आर्ट फिक हो चुका है अब ही बैकवोल भी तैयार होगया है इसके बाद आता है हमारा जो है यह बैकवोल पे लाइट देने के लिए पैनल पैनल बनाते हैं तो पैनल भी हम दो तरीका तरीके से बनाते हैं को और पैनल की जो विव भीजृत होगी देखिए अब ही क्या पैनल पहले हम बैक वोल से लेंगे डिजाइन लेंगे जहां जहां में पैनल चाहिए वहां वहां क्रेट कर लेंगे अब पैनल की जो चोड़ाई रखनी है आठ इंच मतलब की 200 अम आठ इंच पैनल का चोड़ाई हमने रख दिया यह और इसमें जो अमाउंट डालेंगे जो इसकी वरित होएगी इसकी जो वरित होएगी वह एगी आपकी डेर सेमर चेंच इसको हम उपर सेट कर लेंगे अब डालेंगे इसके अंदर हमें एक सिंपल सा रिसेप्शन अभी मैं सिंपल सा डिजैन बना रहा हूं ताकि आप लोगों को सिर्फ ग्रीड से काम कैसे करते हैं वोची समझ में है बाद में आपको हैवी हैवी डिजैन बनाएंगे हम इसी तरीके से अभी यह फ्लाल सिंप सिंपल जो एलिमेंट से बस वही उसकर जाओं आप लोगों को भी यही उसकरना है अभी तो अभी हम रेक्टेंगल टूल लेंगे फ्रेंट में आएंगे फ्रेंट से जो हम एक रिसेप्शन ड्रो करेंगे तो रिसेप्शन जो होगा हमारा तीन बाई तीन का और तीन फिट ह रख चुका है अब इसकी देप्ट रहा गई है तो देप्थ जो हम एक टोड़ करेंगे और रख देंगे यह चार सो मतलब सो लाइंट यह हमारे रिसेप्शन त्यार हो चुगा अब इसी तरीके से हम फेस्या त्यार करेंगे फेस्या के लिए भी फ्रेंट पे जाएंगे और तीन फिट का फेस्या लेंगे कर देख रहे हैं आप एलेमेंट मुझे ज्यादा करना नहीं पड़ रहा कुछ भी ग्रीट का यूज कर रहा हूं मैं भी एक स्टूड मारा हमने और इसकी जो चोड़ा यह हम रख देंगे चेंच मुझे यहागे के दो पैनल नहीं चाहे है कि इसको डिलीट करते हैं डेज को खराब कर अब हमें इस यहां पे भी टोप पे पैनल देना है तो सेम इसी पैनल को या तो कॉपी कर लो नहीं यहां पे देना है मैं तो हम क्या करेंगे एक पैनल क्रेट कर देंगे यह हमारा एक बेसिक सा स्टक्चर जो है त्यार हो चुका है ठीक है तो ग्रीट सैटिंग का यूज हम अच्छे तरीके से करेंगे एक दो दिन प्रैक्टिस करेंगे आपको यह आ जाएगा और जब इसी पर हैविट हो जाएगी तो यह ज्यादा अच्छा हो जाएगा आपके जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा आपका यह किलियर होगा अब यह बेसिक सा स्ट्रक्चर त्यार हो ग इस रिलीस समझा है, ठीक है?